परिया में छे लोगों की हत्या के मामने में जिला प्रिशासन ने एक्शन लेना शुरू कर दिया है। कल देर शाम तक मृतक प्रेमचंद यादव की घर और जमीन की पैमाईश हुई जिसके बाद में ये बात सामने आई कि प्रेमचंद यादव ने खलीहान और साती सरकारी जमीन पर अवैद तरीके से कबज़ा किया था। ये पूरी रिपोर्ट शासन को भीष्टी गई है और शासन की हारी जंडी मिलने के बाद में ब्रतक प्रेमचंद यादव में जो अवैद रूप से कबज़ा किया है उस पर बुल्डोसर शलाकर कबज़ा मुक्त किया जाएगा। मैं इस वक्त खणा हूँ प्रेमचंद यादव के घर पे आप एसाब तोर से तस्वीरे देख सकते हैं कि यहाँ जो है पुलिस कर्मी मौजूद है और यह जो पीछे घर मैं आपको दिखा रहा हूँ यह प्रेमचंद यादव का है कल जिला परशासन और राज्यस विभाग कि कई करम चारी मौके पहुंचे और जरीब से इस रोड की पहमाइस किया है यह यूं कहें कि जो प्रेमचंद यादव का घर है उसके चोहद्दी को नापे और इस रास्ति को भी उन्होंने नापा जुका और इस बात की पुष्टी हो चुकी है कि प्रेमचंद यादव ने प्रेमचंद यादो की घर पर बुल्डोजर चलेगा और जानकारी के साथ पे उमा शंकर भट जुड़ गये हैं संबदाता उमा शंकर प्रिशासन की जाच में क्या बड़े खुलासे हुए हैं और साती बुल्डोजर एक्शन की बात कही जा रही है कब तक करवाई होगी जिसे सोमवार की घटना के बाद मंगलवार को जिलापर सातन ने देर साम तक राजोस की एक बड़ी टीम गठित की जो मिल तक ब्रेमचंद यादो की घर की पैमाईस की जमीन की पैमाईस की उसमें कुछ अवैद अदकमर पाया गया है जिसकी रिपोर्ट सातन को भेज दी जाए यहां पर बोल्डोजा जैसा एक्षन होगा लेकिन सबसे बिज्चस बात रही कि ऐसा सुत्र बता रहे हैं कि सासन से इनको हरी घंडी मिल गई है तो एक्षन लेने की तैयारी यहां पर की जा रही है जल्द ही कारवाई भी की जाएगी